So hey everyone and welcome back to a new video, and in this video we are going to talk about Article 300A. Article 300A हम लोग क्यों पढ़ने वाले हैं, क्योंकि रिसेंटली न्यूज़ के अंदर ये बहुत ज़्यादा जगह पे देखने को मिला। ये आप देख सकते हैं द हिंदू का आर्टिकल है जहाँ पे बहुत जगहों पे article 300A के बारे में जिक्र किया गया है। बेसिकली ये इशू दोबारा से क्यों आया है, क्योंकि जैसा हमें पता है कि यूपी के अंदर गवर्नमेंट बहुत बड़े लेवल पे डिमोलाइज कर रही है उन हाउसेस को, उन प्रॉपर्टी को जो कि कनेक्टेड हैं किनसे, एंटी सोशल एलिमेंट से। जो भी माफिया, गैंगस्टर, ऐसे जो एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं उनके, उनसे रिलेटेड जितनी भी उनकी प्रॉपर्टी है, हाउसेस, उन सबको डिमोलाइज किया जा रहा है बाई UP Government. सो इसी के रिगार्डिंग में एक पिटीशन फाइल हुआ है कोर्ट के अंदर कि क्या ये जो एक्शन है वो लीगल है या इलीगल है। तो भाई ये तो ऑब्वियस सी बात है कि ये कोर्ट डिसाइड करेगी, लेकिन यहाँ पे इसको कनेक्ट करके रखा गया है किससे, article 300A से। एज ए स्टूडेंट हमें बस ये समझना है कि article 300A क्या है, इतना डीप में नहीं आएंगे कि कितना सही है कितना गलत है, क्योंकि वो सब चीज़ें हमारे काम की नहीं है। ठीक है, article 300A, article 300A actually है क्या, तो ये है हमारा right to property. ठीक है, इसके बारे में आपको पता भी होगा पहले से, बहुत ही एक फेमस आर्टिकल है। तो ये कौन, कौन सा आर्टिकल है, तो आर्टिकल है article 300A, that means right to property. ठीक है, right to property जिस साल इंक्लूड किया गया हमारे samvidhan के अंदर, मतलब जब से इंक्लूडेड है तब से ये एक कंट्रोवर्सी का इशू बना हुआ है। ये जब भी बात आती है right to property की तो यहाँ पे दो पार्ट बन जाता है, एक साइड बन जाता है हमारा लेजिस्लेचर एंड एक साइड, एक साइड बन जाता है हमारा जुडिशरी। जुडिशरी बात करता है कि ठीक है भैया प्रॉपर्टी का राइट है तो हम प्रॉपर्टी को बचाएंगे, और लेजिस्लेचर को चाहिए कुछ जगहों पे कि हम किसी और की प्रॉपर्टी अपने कब्जे में ले लें, इसलिए नहीं कि वो अपना फ़ायदा चाहती है, इसलिए क्योंकि कभी-कभी पब्लिक यूज़ के लिए, जैसे कि हम लोग देखते हैं कि कभी-कभी रोड बनता है या रोड के एक्सपेंशन के वजह से तो आसपास के घर को भी ले जाया जाता है, उसके अंदर कटाई में चल जाता है वो घर। तो बेसिकली होता क्या है कि लेजिस्लेचर अपने एक्शन के द्वारा पब्लिक पर्पज़ के लिए चाहती है कि और मतलब प-, किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी हम अपने यूज़ में ले लें, तो लोग क्या करते हैं फिर right to property का यूज़ करते हैं, और यही बेसिकली इशू बना रहता है। अभी तो फ़िलहाल उतना नहीं है, लेकिन पहले ये इशू बना हुआ रहता था। ठीक है, फिलहाल अगर हम लोग बात करें ओरिजिनली तो हमारे constitution के अंदर सेवन फंडामेंटल राइट्स हुआ करते थे। बाद में एक फंडामेंटल राइट जो है उसे पूर्ण रूप से हमारे samvidhan से डिलीट कर दिया गया, डिलीट नहीं कहेंगे मतलब हटा दिया गया। ठीक है, तो फंडामेंटल राइट जैसा कि हमें पता है पार्ट थर्ड के अंदर हमें देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर सेवन फंडामेंटल राइट्स हुआ करते थे, जिसमें से दो ऐसे आर्टिकल्स थे, एक तो आर्टिकल 31 पूरा हमारा और एक हमारा आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज एफ। ये जो है ये दो ऐसे आर्टिकल्स हैं, या एक तो हमारा आर्टिकल हो गया, एक हमारा सब क्लॉज हो गया। तो ये दो ऐसे एलिमेंट्स हैं हमारे फंडामेंटल राइट के जो कि बात करते हैं प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी की। आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज एफ बात करता है कि एवरी सिटीज़न के पास राइट है क्या कि वो एक्वायर कर सकता है, होल्ड कर सकता है, डिस्पोज कर सकता है अपने प्रॉपर्टी को। ठीक है, कौन है आर्टिकल 19 क्लॉज 1 एफ। बेसिकली ये तो फिलहाल अभी हट गया है, लेकिन पहले ये हुआ करता था।
दूसरा आर्टिकल जो कि था आर्टिकल 31, जो कि परमानेंटली इसको डिलीट कर दिया, वैसे भी डिलीटेड ही है, ठीक है। तो ये बात करता है कि एवरी पर्सन, चाहे वो सिटीज़न हो या ना हो, नॉन सिटीज़न के लिए भी बेसिकली ये था। तो ये बात करता है कि सभी के पास पावर है या राइट है कि उनको उनके प्रॉपर्टी से डिप्राइव नहीं किया जाएगा, मतलब उनको उनके प्रॉपर्टी से वंचित नहीं किया जाएगा, उससे बचाने के लिए आर्टिकल 31 था, ठीक। अब हुआ क्या कि हमारा देश आज़ाद हुआ, गवर्नमेंट को लाना था बहुत सारे लैंड रिफॉर्म्स, बहुत सारे स्कीम्स, जिसके लिए उसे मतलब अगेंस्ट जाना था उन लोगों के जिनके पास बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी था। जैसे कि आपने पढ़ा भी होगा या सुना होगा कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बाद एंटी ज़मींदारी के लिए स्कीम्स चलें कि ज़मींदारी के अंदर जो लोग के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है उस उनसे ज़मीन को ले करके और जो लोगों के पास नहीं है उसके अंदर भी डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। ऐसे स्कीम्स गवर्नमेंट लाना चाहती थी और लाई भी। तो इसमें जब भी गवर्नमेंट ऐसा एक्शन लेती तो ये अगेंस्ट जाता article 19 clause 1 and sub clause F and article 31 के। इसके अलावा भी जब भी गवर्नमेंट किसी भी पब्लिक पर्पज़ के लिए प्रॉपर्टी लेती थी तब सवाल आता था कि कितना कंपनसेशन देना है, क्योंकि इस सब के अंदर कहीं भी डायरेक्टली कंपनसेशन की बात नहीं की गई थी। अगर गवर्नमेंट किसी के ज़मीन को लेती है या प्रॉपर्टी को लेती है तो कंपनसेशन देना है या कितना देना है इसके बारे में डायरेक्टली जिक्र नहीं हुआ। बहुत सारे केसेस आए जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये अपने जजमेंट में कहा कि हाँ भैया कंपनसेशन देना ज़रूरी है और ये डायरेक्टली इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसके बाद इसके चक्कर में बहुत बार अमेंडमेंट्स हुए, बहुत बार क्लैश हुआ between legislature and judiciary, and at the end इसी को देखते हुए बहुत बार अमेंडमेंट भी हुए, जैसे first constitutional amendment act, fourth, seventh, twenty fifth, thirty nine, forty and forty second. इतने अमेंडमेंट्स इसलिए किए गए ताकि ये सारे अमेंडमेंट्स के द्वारा जो भी जजमेंट्स आते थे किसके, हमारे जुडिशरी के, उसको नलीफाई किया जा सके। और इन अमेंडमेंट्स के तहत क्या क्या किया गया, article 31A, 31B and 31C, ये तीन आर्टिकल्स जो हैं इसी के अंदर जो आते थे, इन सब के अंदर बहुत बार मॉडिफिकेशन किया गया केवल इसलिए ताकि जुडिशरी के जितने भी एक्शन है इसको नलीफाई कर दिया जाए। नलीफाई करने के लिए बहुत बार अमेंडमेंट की गई और एट दी एंड एक अमेंडमेंट आता है जो कि है हमारा forty fourth constitutional amendment act 1978। Most important amendment act, बहुत बार इसके ऊपर क्वेश्चन आया है कि किस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा right to property को ख़त्म किया गया था ऐसा फंडामेंटल राइट, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, forty fourth constitutional amendment act 1978। Okay, now article 300A। अब जब एक जगह से ख़त्म किया गया तो भाई right to property पूर्ण रूप से ख़त्म तो कर नहीं सकते हैं, तो पार्ट 3 के अंदर से इसको हटा करके अमेंडमेंट द्वारा इसे शिफ्ट कर दिया गया एक नए आर्टिकल के तौर पे जो कि बनता है आर्टिकल 300A, ठीक है। ये भी आर्टिकल के बारे में भी हम लोग बात करने वाले थे, बेसिकली आज का पूरा टॉपिक यही है। तो आर्टिकल 300A क्या बोलता है? आर्टिकल 300 बोलता है कि किसी भी पर्सन को डिप्राइव नहीं किया जाएगा उसके प्रॉपर्टी से जब तक कि वो अथॉरिटी बाय लॉ होगा। मतलब अगर लॉ मतलब लीगल तरीके से जो भी हमारी अथॉरिटी है अगर उसके द्वारा अगर आता है कि इसकी प्रॉपर्टी छीन ली जाए, इन दैट केस वो तो भाई छीना जाएगा, लेकिन इसके अलावा स्टेट डिप्राइव नहीं करेगा किसी पर्सन को, किसी भी द्वारा मतलब कारण से डिप्राइव नहीं किया जाएगा।
ये आर्टिकल क्या करता है, पर्सन को प्रोटेक्ट करता है किससे, from the interference of state, यानी स्टेट किसी पर्सन के प्रॉपर्टी में इंटरफेयर नहीं करेगा और किसी पर्सन को उसकी प्रॉपर्टी से बाहर भी नहीं निकाल सकता है, डिस्पोज भी नहीं कर सकता है जब तक कि वो प्रोसीजर इस्टेब्लिश बाय लॉ के तहत ना हो। मतलब जो भी हमारा प्रोसीजर इस्टेब्लिश किया गया है उसके तहत जब तक नहीं जाएगा तब तक किसी पर्सन को उसके प्रॉपर्टी से डिप्राइव नहीं कर सकता है, डिस्पोज नहीं कर सकता हमारा स्टेट, ठीक है। Right to Property अब हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है, अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल राइट के रूप में है अंडर article 300A। अब इससे गवर्नमेंट को फ़ायदा क्या हुआ, गवर्नमेंट ने तो हटा दिया, अब इससे फ़ायदा क्या हुआ ये देखते हैं। अब रिजल्ट इसका क्या आता है, पहला रिजल्ट ये आता है कि अगर ये हमारा फंडामेंटल राइट के रूप से हट गया है तो इससे इसके रिगार्डिंग कभी भी फ्यूचर में अगर अमेंडमेंट लाना है तो कोई भी बहुत मतलब स्पेशल मेजॉरिटी की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे ऑर्डिनरी लॉ को, ऑर्डिनरी लॉ के को जिस तरह से अमेंड किया जाता है उसी सेम प्रोसीजर से right to property under article 300A को भी अमेंड किया जा सकता है। इसके लिए कोई भी बहुत बड़ा अमेंडमेंट जैसे जिसे हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कहते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पहला फ़ायदा यानी कि फ्यूचर में गवर्नमेंट को फिर कुछ करना है तो गवर्नमेंट आसानी से कर सकती है। दूसरा, right to property under article 300 होने से कोई भी पर्सन क्या करेगा, हाई कोर्ट जा सकता है। देखिए अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, अभी इसके ऊपर बहुत जल्द वीडियो आने वाला है। तो article 300A अब ये क्या हो गया है, अब ये हो गया एक तरह का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, ठीक है। अब ये फंडामेंटल राइट नहीं रहा, अब इसे ख़त्म कर दिया गया है। और आप पढ़े होंगे रिट के अंदर, आपको थोड़ा बहुत पता भी होगा कि रिट अगर आर्टिकल 3, आपको पता भी होगा कि आर्टिकल 32 के अंतर्गत अगर मेरे फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट होते हैं तो हम डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट को। लेकिन अगर हमारे अदर देन फंडामेंटल राइट्स अगर वॉयलेट होते हैं, इन that case हम जाएँगे कहाँ पे, हाई कोर्ट। और ये किस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल 226 के अंतर्गत हम जाएँगे कहाँ, हाई कोर्ट, ठीक है। अब देखिए ये किसके लिए है, ये केवल और केवल फंडामेंटल राइट के लिए, और ये किसके लिए है, ये अदर्स के लिए है, अदर राइट्स के लिए, ठीक। अगर हमारे फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट होंगे तो हम सुप्रीम कोर्ट जाएँगे। पहले अब तो भाई article 300 तो फंडामेंटल राइट रहा ही नहीं, इसका मतलब अब अगर कोई प्रॉपर्टी का मेरा लॉस भी होता है या government right to property under article 300A को वॉयलेट भी कर देती है for example, in that case हम सुप्रीम कोर्ट तो मूव करने से रहें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अब जा नहीं पाएँगे, तब हम कहाँ जाएँगे, हाई कोर्ट करने जाएँगे। और as compare to supreme court, high court का जो थोड़ा सा पावर है वो कम ही है, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है वो थोड़ा सा कम ही है। नेक्स्ट, जो article 300A है वो किसी भी पर्सन को एग्जीक्यूटिव एक्शन से तो बचा लेता है, लेकिन उसको लेजिस्लेटिव एक्शन से नहीं बचाएगा। मतलब लेजिस्लेचर अपने अंदर कुछ भी अगर बिल पास कर रहा है या कोई भी लॉ ला रहा है तो उससे किसी पर्सन को नहीं बचाएगा। लेकिन वहीं अगर फंडामेंटल राइट रहता तो एग्जीक्यूटिव से तो बचाता ही, साथ ही साथ लेजिस्लेचर एक्शन से भी बचा लेता, ठीक है।
साथ ही साथ यहाँ पे राइट टू कंपनसेशन जो है वो गारंटीड नहीं है। मतलब अगर फंडामेंटल राइट रहता हमारा right to property तो हम जाते सुप्रीम कोर्ट कहते भाई हमें कंपनसेशन दिया जाए, लेकिन अब जब ये एक फंडामेंटल राइट है नहीं तो अब हम इसके लिए जा भी नहीं सकते कि हमें राइट टू कंपनसेशन है, यानी कि हमें कंपनसेशन मिले। आई होप आपको ये भी पॉइंट समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आता है स्टेट। अब कुछ ऐसे केसेस हैं जो कि एक्सेप्शन के रूप में है जहाँ पे कुछ भी हो जाए गवर्नमेंट को कंपनसेशन देना ही है, ठीक है। अगर इनकी प्रॉपर्टी लेता है तो गवर्नमेंट को कंपनसेशन देना ही है, और ये हमारे पार्ट थर्ड के अंदर ही देखने को मिल जाती है। सारे फंडामेंटल राइट हैं बेसिकली। तो आर्टिकल 30 जो कि बात करता है कि अगर हम स्टेट एक्वायर करती है माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लैंड को, इन दैट केस या उनकी प्रॉपर्टी को, इन दैट केस उन्हें कंपनसेशन देना कंपलसरी है, उन्हें देना ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस क्या हैं, इनको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो पहले चीज़ इसको तोड़ तोड़ के देखिए, माइनॉरिटी, यहाँ पे माइनॉरिटी चाहे लिंग्विस्टिक बेसिस पे हो, लैंग्वेज के बेसिस पे हो या रिलीजियस बेसिस पे हो, दोनों ही यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है। माइनॉरिटी में जैसे माइनॉरिटी के अंदर कौन कौन है, बुद्ध, जैन, फिर हमारे मुस्लिम वर्ग, ये भी इसी के अंदर आती है। लैंग्वेजेस में भी बहुत सारे लैंग्वेज हैं जिनके बोलने वाले स्पीकर्स बहुत कम है माइनॉरिटी में, तो ऐसे लोग आ गए माइनॉरिटी। सेकेंड वर्ड है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, पूरा ले लेते हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, ठीक है। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस मतलब ऐसे लोग जो कि माइनॉरिटी में हैं और वो अपने तरफ से रन करा रहे हैं कुछ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, तो उन्हें हम लोग कहेंगे कि ठीक है माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के अंतर्गत आती है। और अगर स्टेट इनमें इनकी प्रॉपर्टी को अगर एक्वायर करती है, इन दैट केस स्टेट को कंपनसेशन देना मस्ट है, कंपलसरी है। और ये किस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल 30 के अंदर हमें देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ दूसरा केस, दूसरा केस ये कहता है कि अगर स्टेट किसी ऐसे पर्सन की प्रॉपर्टी लेती है जो कि अपने कल्टीवेशन के लिए उस लैंड को यूज़ कर रहा है, तो उसको भी कंपनसेशन देना ज़रूरी है। तो यह किस आर्टिकल के अंदर, आर्टिकल 31 ए के अंतर्गत ये भी है।